नमस्कार, मैं हूँ दीपिका पात्रे और आपने देखना प्रारंभ कर दिया है TV thirty India dot com. Uttar Pradesh सरकार में ऊर्जा मंत्री पद पर रहे वरिष्ठ कांग्रेसी नेता सतीश शर्मा से किसानों के मुद्दों को लेकर tv30 INDIA ने की खास बातचीत।
हमारे साथ मौजूद हैं कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और पूर्व मंत्री सतीश शर्मा जी। आज हम उनसे बात करेंगे। तो <clears throat> जैसा कि अब दौरा चल रहे हैं प्रदेश में और जगह-जगह पे आप लोग जा रहे हैं लोगों के बीच में, तो क्या ये किस जो अभियान है, ये क्या अभियान है, किसके तहत आप जा रहे हैं लोगों के बीच में और किसानों को लेकर क्या चीज़ें हैं जो आप लेकर बीच में आए हैं?
ये हमारा प्रियंका जी के आदेश पर और हमारे प्रदेश अध्यक्ष माननीय श्री अजय कुमार लल्लू जी के निर्देश पर ये छः तारीख से पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर किसान जन जागरण अभियान चलाया जा रहा है, जिसकी शुरुआत छः तारीख से लखनऊ में हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी ने इसकी शुरुआत कर दी है। आठ तारीख से आज से हम प्रत्येक जनपद में ये कार्यक्रम आज प्रेस के माध्यम से हम तिथिवार जो हमारे कार्यक्रम हैं किसान जन जागरण अभियान के, उसकी आज से यहाँ शुरुआत करेंगे।
और कौन से ऐसे प्रमुख मुद्दे हैं जिनको लेकर आप किसानों के बीच में जा रहे हैं?
कि एक तो किसानों का कर्ज माफ़ नहीं हुआ, जबकि कांग्रेस ने किया था। साढ़े पाँच लाख करोड़ रुपया उद्योगपतियों का तो सरकार ने माफ़ कर दिया, लेकिन कांग्रेस जब शासन में थी तब उन्हें सत्तर हज़ार करोड़ किसानों का कर्जा माफ़ किया था। फसल की लागत कई गुना बढ़ गई है, लेकिन जो दाम देने की बात थी कि दुगना हम दाम देंगे, वो दुगना नहीं दिया जा रहा।
जैसे फसल की लागत की बात करें तो अभी महाराष्ट्र में भी आंदोलन हो रहा था, जो बीमा कंपनियों के ऊपर जो किसानों ने जो आंदोलन कर रहे हैं कि क्लेम को लेकर, तो क्या उस तरीके की कुछ रूपरेखा कांग्रेस यहाँ पर उत्तर प्रदेश में भी बना रही है?
ये वही रूपरेखा है कि किसानों को हम जागृत कर रहे हैं और किसानों से जो वायदा भी करेंगे कि अगर हमारी सरकार आती है तो हम किसानों को जो वायदा करेंगे उसे पूरा करेंगे। और इसी तरीके से ये ना उन्होंने फसलों की कीमत बढ़ाई, उनकी धान की कीमत किसानों की कांग्रेस ने बढ़ाई थी, आठ सौ रुपये प्रति क्विंटल बढ़ाया था, लेकिन इन्होंने कोई नहीं बनाया। गन्ने का मूल्य बकाया आज भी बाकी है, लेकिन ये सरकार उन किसानों का जो गन्ने का बकाया मूल्य है ना उसको दे रही है। और तीसरे किसान क्रेडिट कार्ड भी वो काम नहीं कर रहा है। और जो भी है इनकी भारतीय जनता पार्टी की सरकार में डीजल और पेट्रोल इतना महंगा हो गया है जिससे वो ट्रैक्टर भी चलाते हैं तो उन्हें महंगाई पड़ती है। फसल उगाने के लिए तो उनकी लागत बढ़ती जा रही है, लेकिन उन्हें सरकार की तरफ से सुविधा कुछ नहीं है। तो यही सब चीज़ें इस फार्म में भरी हुई हैं और हम फार्म भरवा करके ये हर तहसील दिवस पर तहसीलदार को देंगे, वहाँ पर प्रदर्शन करेंगे, जिलाधिकारी को ज्ञापन देंगे, हम विधायकों और सांसदों के घर पे जा कर के भी धरना प्रदर्शन करेंगे और उन्हें भी ये चीज़ बताएंगे, ये ज्ञापन देंगे इस तरीके का कि इन किसानों के साथ जो अन्याय हो रहा है उस अन्याय को आप ना करें और इनको ये सुविधाएं मिलनी चाहिए।
वर्तमान की जो सरकार है, चाहे प्रदेश में हो चाहे केंद्र में हो, ये दोनों ही सरकारें दावा करती हैं कि किसानों के हित में बहुत सारे कार्य किए जा रहे हैं, चाहे वो अ, किसी भी जो है क्या कहते हैं विभाग के द्वारा जो है सीधे तौर पर या इनडायरेक्टली तौर पर, जबकि दावे तो वो पूरे तौर पर कर रही हैं। तो आपको कहाँ लगता है कहाँ पे ऐसी चूक हो रही है जो आपकी सरकार में नहीं थी और वर्तमान की सरकार में हो रही है?
चूक क्या ये वायदे झूठे कर रही है। ये आंकड़े जो भी देते हैं कि हमने किसानों का इतना कर्जा माफ़ कर दिया, किसानों के हमने लेटरीनें इतनी बनवा दी गांव-गांव में, इतने गांव में हमने बिजली पहुंचा दी, वो सारे आंकड़े इनके झूठे हैं। केवल मीडिया के माध्यम से वो अपना ये झूठा सांचा प्रचार कराते हैं, जबकि असलियत में ज़मीन पर वो चीज़ देखने को नहीं है। आरटीआई डालते हैं, उसका जवाब तक नहीं देते हैं।
एक चीज़ और है, जैसे कि उत्तर प्रदेश में आप दौरे पर हैं, उत्तर प्रदेश का अभी हाल फिलहाल का एक फर्रुखाबाद का मामला आता आया था एक किसान का, जो जो उस किसान के बारे में जानकारी हुई होगी, वो एक पुलिस इनकाउंटर में मारा गया था जिसने कुछ बच्चों को बंधक बना लिया था। उस मामले में जो अभी कुछ तथ्य निकल कर आ रहे हैं, जो कि अभी सीधे तौर पर सबके सामने नहीं आ पाए हैं, कि उसने एक डिमांड की थी, उसने अपने यहाँ घर में एक शौचालय और एक सरकारी आवास की डिमांड की थी और वो बहुत लंबे समय की अपनी प्रताड़ना को जाहिर करना चाह रहा था, लेकिन उसका इनकाउंटर किया गया। इनकाउंटर करने के बाद जो है क्या कहते हैं उन लोगों को जो जिनके बच्चे उस समय पे वहाँ पे उस जो गंभीर समय था वहाँ पे बंधक थे, उन लोगों को अब आवास दिए जा रहे हैं, सुविधाएं दी जा रही हैं। लेकिन ये परिस्थिति कैसे पैदा हुई उस पर अभी सरकार ने नहीं कोई अपना बयान जारी नहीं किया है। तो इस पर क्या कांग्रेस इस पर कुछ अगला एक्शन लेगी, क्योंकि उत्तर प्रदेश में आप जा रहे किसानों के बीच में, वो किसान से जुड़ा मामला था।
हम हर चीज़ का जो झूठ बोल रहे हैं और जो किसानों के हक में है, हम हर चीज़ पे आंदोलन करेंगे और सरकार को जगाने का काम करेंगे। और कोई भी विरोध करता है इस सरकार का, केंद्र सरकार हो चाहे प्रदेश सरकार हो, तो तुरंत आरोप लगाते हैं ये देशद्रोही हैं, ये पाकिस्तान चले जाएं, इस तरीके की बातें करते हैं।
तो क्या क्या अब अब आपके संज्ञान में पूरा मामला है, तो क्या आप फर्रुखाबाद वाले प्रकरण में क्या आप वहाँ की वहाँ की जो कांग्रेस कमेटी है या वहाँ के जो कांग्रेसी जन है, क्या इस विषय में अब आगे कोई कदम उठाया जाएगा पार्टी की तरफ से?
बिल्कुल निश्चित रूप से वहाँ की कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष और जो हमारे वहाँ के प्रभारी हैं उनसे जाकर के निश्चित रूप से मिलेंगे और उस समस्या को पुरजोर तरीके से हम प्रदेश स्तर पर भी उठाएंगे।
ये थे हमारे साथ कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और पूर्व मंत्री सतीश शर्मा जी और बहुत सारी चीज़ों पर चर्चा की। एक तो पूरी विस्तार से बताया कि कैसे, किन बातों को लेकर कांग्रेस पार्टी अब जो ज़मीनी स्तर पर किसानों के बीच में जा रही है, किसानों के मुद्दों को और लेकर आएगी जनता के बीच में। और एक फार्म है जो एक फिलअप कराया जा रहा है जिसमें कुछ खास प्रमुख बातें हैं, उन पर जो है टिक कराया कर और ये जो है सरकार के बीच में रखी जाएंगी और लोगों तक एक जन एक जन आंदोलन के तौर पर एक खड़ा करने की बात कर रहे हैं। लेकिन अब देखना होगा कि ये कहाँ तक कारगर होता है और कितना ये आगे तक जा पाता है।
इसी तरह की और अधिक राजनीतिक update को जानने के लिए आप tv30 INDIA के एंड्रॉयड ऐप को अपने गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं और साथ ही आप हमें फेसबुक एवं इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं।